हेलो स्टूडेंट्स, हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव प्रश्न में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में सारे के सारे 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम देखने वाले हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो आइए एक एक क्वेश्चन लेते हैं और समझने की पूरी कोशिश करते हैं, ठीक है। और देखना भाई, अगर ऑप्शन पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज कर देना और देखना कि 50 में से आप कितना सही कर पाते हैं और कितना गलत। तो आइए सबसे पहला प्रश्न लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहला प्रश्न है, दिया गया कि बुढ़ापे में इंसान बिल्कुल बच्चा बन जाता है। इस वाक्य में बुढ़ापे कौन सी संज्ञा है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो देखो भाई, यहाँ पे ऑप्शन ए में जातिवाचक, बी व्यक्तिवाचक और सी भाववाचक और डी समूहवाचक। इसका जो होगा option C the right answer भाववाचक। ये अपनी भावना को प्रकट करते हैं, यानी बुढ़ापे में जब इंसान बिल्कुल बच्चा बन जाता है तो कौन सा क्या बच्चा बनेगा तो बताओ, ये जातिवाचक होगा क्या कि जाति का बोध होगा, व्यक्तिवाचक होगा कि व्यक्तियों का विशेष व्यक्ति का बोध होगा? ऐसा तो नहीं, ये भाव उत्पन्न करेगा। समूहवाचक तो आप जानते हैं कि इसमें समूह जैसे सैनिक है ना, सभा वगैरह, ये सब समूहवाचक में आता है। लेकिन ये केवल यहाँ पे भाववाचक होगा, जो बुढ़ापे में इंसान क्या होते हैं, बिल्कुल बच्चा बन जाते हैं, यानी दिल से क्या हो जाते हैं, बच्चा बन जाते हैं, अपनी भावनाओं को प्रकट कर देते हैं। Option C the right answer. इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक दो की ओर। तो दो में दिया गया कि विशेषण के मुख्यतः कितने भेद हैं, ठीक है, आप लोग व्याकरण तो पढ़े ही होंगे है ना, इस समय आपको पता होगा। तो विशेषण के कितने भेद हैं, तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों option A the right answer, चार आंसर, ठीक है, यानी विशेषण के चार भेद होते हैं। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक तीन की ओर। तो तीन में दिया है कि आपने क्या खाया है, आपने क्या खाया, इस वाक्य में क्या कौन सा सर्वनाम है, क्या पूछ रहा है कौन सा सर्वनाम इस वाक्य में, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम या प्रश्नवाचक सर्वनाम या डी पुरुषवाचक सर्वनाम। तो इसका सही आंसर क्या होगा? देखो भाई तीन का जो सही आंसर होगा option C the right answer प्रश्नवाचक सर्वनाम, ठीक है। प्रश्नवाचक सर्वनाम में क्या होता है, जहाँ पे क्वेश्चन किया जाता है, ठीक है, आपने क्या किया भाई, क्या किया, आप कब गए, तो कब कौन सा होगा सर्वनाम है ना, तो ये होगा प्रश्नवाचक में। देखो प्रश्नवाचक सर्वनाम में कौन कौन आएगा, देखो कब, क्या, कैसे, है ना, तुम कैसे गए, है ना, ऐसे पूछेगा, यानी पूछने का आपसे जिक्र होगा उसमें, तो वो सब हो जाएगा प्रश्नवाचक, जिसमें प्रश्न कर रहा है आपसे, ठीक है। तो आपने क्या खाया, इसमें प्रश्न कर रहा है। चलिए अगला प्रश्न की ओर हम चलते हैं। तो अगला प्रश्न हमारे पास है प्रश्न क्रमांक फोर में दिया गया कि भविष्य काल के कितने प्रकार हैं, तो बताइए कितने प्रकार है। ऑप्शन ए में चार, बी तीन और सी दो और डी पाँच। तो इसका सही आंसर क्या होगा? देखो भाई फोर का सही answer option B the right answer तीन, ठीक है। इसी प्रकार चलते हैं पाँच में, तो पाँच में दिया गया है कि दध्योदन का संधि विच्छेद क्या है, दध्योदन का संधि विच्छेद क्या है आपसे पूछा जा रहा है। तो देखो ऑप्शन ए में दधि जोड़ उदन और बी में है दधि जोड़ ओदन और सी में द, दधि जोड़ उदन और डी में दधि जोड़ औदन। तो इसका सही आंसर क्या होगा? देखो भाई, पाँच का सही answer option B the right answer, तो बी में दिया दधि जोड़ ओदन। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक सिक्स की ओर। तो सिक्स में दिया गया है कि राम ने भिखारी को पैसे दिए, राम ने भिखारी को पैसे दिए, इस वाक्य में को किस कारक की विभक्ति है? इस वाक्य में को किस कारक की विभक्ति यह पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन ए में कर्म, ऑप्शन बी में संप्रदान, ऑप्शन सी में संबंध और ऑप्शन डी में करण। तो देखो भाई छः का जो सही आंसर होगा दोस्तों option A the right answer, कर्म। ठीक है, इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक सात में। तो सात में दिया गया है कि लौह पुरुष में कौन सा समास है? द्वंद्व, नज, कर्मधारय या द्विगु। तो देखो भाई ऑप्शन सात यानी जो देख रहे हैं सात का जो सही आंसर होगा दोस्तों option C the right answer कर्मधारय। प्रश्न क्रमांक आठ में दे रखा है यहाँ पे कि नीज निर्जन, निर्जन में कौन सा उपसर्ग है? अब यहाँ पूछा जाए कि निर्जन में कौन सा उपसर्ग है, ऑप्शन ए में नी, ऑप्शन बी में नीर, ऑप्शन सी में नी और ऑप्शन डी में नीर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? देखो भाई आठ का जो प्रश्न, आठ का जो सही आंसर होगा दोस्तों option B the right answer नीर। क्या होगा? नीर। निर्जन में कौन सा उपसर्ग होता है? नीर। ठीक है, अच्छा उपसर्ग और प्रत्यय किसे कहते हैं आपको पता ही होगा, है ना। प्रश्न क्रमांक नौ की ओर चलते हैं। तो नौ में दिया गया कि निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द शुद्ध है? सोनित या सोनीत। देखिए यहाँ पे हर्षिकार और दीर्घिकार का अंतर है, यहाँ पे भी सोनीत है और यहाँ भी सोनीत है, सब में अंतर है। देखिए हिज्जे का अंतर है, तो इसका सही मतलब सही शब्द कौन है, इसमें शुद्ध शब्द कौन है? तो देखो भाई नौ का जो सही आंसर होगा option C the right answer Sonit, ये राइट लिखा गया, ये सही लिखा गया, बाकी जो है वो अशुद्ध है, ये शुद्ध है। प्रश्न क्रमांक दस की ओर चलते हैं। दस में दिया गया कि दिए यदि यदि ए के बाद कोई भी भिन्न स्वर आए तो ए किसमें परिवर्तन हो जाता है? आय में या अय में या अव में या आव में? तो देखो भाई दस का प्रश्न क्रमांक दस का जो सही आंसर है दोस्तों option B the right answer अय। क्या हो जाएगा? अय, यानी ए के बाद, ए के बाद अगर कोई स्वर आता है तो वो अय बदल, अय में बन जाता है। ठीक है, ओके। तो यहाँ पे आप देख लो प्रश्न क्रमांक ग्यारह की ओर चलते हैं। तो ग्यारह में दिया है कि निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा वाक्य शुद्ध है? ए में है आपके दर्शन कब होंगे, बी में है मैंने यह काम करा है, और सी में है प्यासे से होठ सूख रहा था, और डी में मेरा बात सुनो। तो इनमें से वाक्य में कौन सा वाक्य शुद्ध है ये पूछ रहा है। ठीक है, तो देखो भाई ग्यारह का सही आंसर क्या होगा? ग्यारह का सही आंसर ऑप्शन ए, आपके दर्शन कब होंगे, ये सही है। मैंने यह काम करा है, ये तो बिल्कुल बोलने में भी अजीब है। प्यास से होठ सूख रहा था, देखो भाई प्यास से कंठ सूखता, वो थोड़ी ना सूख था, है ना, ये तो गलत है। तो option A the right answer है। तो आपके दर्शन कब होंगे, हे प्रभु आपके दर्शन कब होंगे, पता नहीं। प्रश्न क्रमांक तेरह की ओर चलते हैं। तेरह में दिया है कि निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द शुद्ध है। निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द शुद्ध है, ये पूछ रहा है। हितैषी, हितैषी सब तो हितैषी है, अब शुद्ध कौन है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो देखो तेरह में जो सही लिखा हुआ है ना ऑप्शन सी वाला, ठीक है, हितैषी क्या है, ह हर्षिकार त ऊपर दो एकले, और ये है मूर्धन्य स दीर्घिकार, ठीक है, हितैषी, ओके। एक होता है तलाब्य स दंती स, ये मूर्धन्य स है, ठीक है, कौन सा स, मूर्धन्य स, इसको हम षटकोण वाला स भी बोलते हैं, ऑप्शन सी वाले में जो देख सकते हैं। चौदह का देख सकते हैं प्रश्न क्रमांक चौदह में दिया है कि अंतिम में कौन सा प्रत्यय है, ए में म और बी में तीम और सी में ईम और डी में तम। इसका सही आंसर क्या होगा? देखो भाई चौदह का जो सही आंसर होगा option C the right answer ईम, क्या होगा, ईम। प्रश्न क्रमांक पंद्रह में दिया गया है, पंद्रह में अष्टाध्यायी में कौन सा समास है, अष्टाध्यायी में कौन सा समास है, ए में द्विगु, बी में अव्ययीभाव और सी में बहुव्रीहि और डी में नज। तो देखो भाई पंद्रह का सही आंसर होगा दोस्तों option A, option A is the right answer, द्विगु, ठीक है, द्विगु। प्रश्न क्रमांक सोलह में दे रखा है, सोलह में यहाँ पे दिया है कि भारत में बेरोजगारी का एक प्रमुख व अप्रत्यक्ष कारण क्या है। ए में है सती प्रथा, बी में है दहेज प्रथा और सी में जाति प्रथा और डी में बाल विवाह प्रथा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? देखो भाई सोलह, सोलह का सही आंसर होगा option C the right answer, जाति प्रथा। ओके, क्या होगा, जाति प्रथा, राइट। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक सत्रह में। सत्रह में दिया है कि पेड़ का कमरा किसकी रचना है, पेड़ का कमरा किसकी रचना है। ए में विनोद कुमार शुक्ल, बी में अशोक वाजपेयी और सी में है अमरकांत और डी में है यतीन्द्र मिश्र। तो सही आंसर क्या होगा सत्रह का? देखो सही answer option A the right answer है ना, विनोद कुमार शुक्ल। ओके, प्रश्न क्रमांक अठारह में दिया गया है कि बी आर नारायण ने किसी कहानी का अनुवाद किया है ना, कैसी कहानी का अनुवाद किया बी आर नारायण ने? ऑप्शन ए में ढहते विश्वास, बी में है दही वाली मंगम्मा और सी में है नगर और डी में है माँ। देखो भाई अठारह का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो ये अठारह का सही आंसर होगा option B the right answer, दही वाली मंगम्मा। प्रश्न क्रमांक उन्नीस में दिया गया कवित्री अनामिका का जन्म कब हुआ? कवित्री अनामिका का जन्म कब हुआ? तो ए में उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी, बी में है उन्नीस सौ बासठ ईस्वी और सी में उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी और डी में उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? देखो भाई उन्नीस का सही आंसर क्या होगा? तो उन्नीस का सही आंसर होगा option A the right answer, उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी। प्रश्न क्रमांक बीस में दिया कि घनानंद की भाषा क्या है?
अवधि है या ब्रजभाषा या प्राकृतिक या पाली, है ना। देखो भाई बीस का सही आंसर होगा दोस्तों option B the right answer, Brajbhasha जो मथुरा वगैरह में बोला जाता है ना, ब्रजभाषा, मथुरा में कह रहा हूँ बिंदापुरी, है ना, हाँ मथुरा ही, ठीक है। प्रश्न क्रमांक इक्कीस में दिया गया इक्कीस में कि किसके अनुसार सोने के सिद्धांतों का भी बदल दिया था? किसके अनुसार आ, सोने नहीं सॉरी सेनो, किसके अनुसार सेनों के सिद्धांत को भी बदल दिया गया था? चार ऑप्शन दिए गए, वीडियो को पॉज करके देख लो, ठीक है। तो इक्कीस का सही आंसर क्या होगा? तो इक्कीस का सही आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है। ऑप्शन बी में है खोखा के अनुसार। किसके अनुसार? खोखा के अनुसार। प्रश्न क्रमांक बाईस में दिया गया है कि दारिश नामक सोने के सिक्कों से भरा घड़ा किसके, किसे मिला था, है ना। दारिश नामक सोने के जो सिक्के से भरा घड़ा था वो किसे मिला था? हेकल को या हरकस को या वारेन को? तो इसका सही आंसर क्या होगा? देखो चार ऑप्शन है, तो देखो बाईस, तो बाईस का सही आंसर होगा ऑप्शन सी वारेन हेस्टिंग्स को, वारेन हेस्टिंग्स को मिला था। आइए अगला प्रश्न की ओर हम चलते हैं। प्रश्न क्रमांक थर्टी थ्री में दिया है कि ढहते विश्वास किस भाषा से अनु अनुदित है? ढहते विश्वास किस भाषा से अनुदित है? तो option A Kannada, option B Tamil और ऑप्शन सी उड़िया, है ना, ऑप्शन डी गुजराती। क्या होगा भाई इसका सही आंसर? तो देखो भाई तेईस का सही आंसर होगा हमारे पास <clears throat> और ये होगा option C, option C the right answer Odia, ठीक है। प्रश्न क्रमांक ट्वेंटी फोर में दिया गया है दूर चट्टानों की ठंडी गोद में किस कवि की पंक्ति है? दूर चट्टानों की ठंडी गोद में किस कवि की पंक्ति है? ऑप्शन ए में जीवनानंद दास, ऑप्शन बी में अनामिका, ऑप्शन सी में सुमित्रानंदन पंत, ऑप्शन डी में रेनर मारिया रिल्के, है ना। तो देखो भाई चौबीस का जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा option D the right answer Rainer Maria Rilke. प्रश्न क्रमांक 25 में दिया गया है कि जीवनानंद दास की किस कविता को प्रबुद्ध आलोचकों द्वारा रविंद्र रविंद्रोत्तर युग की श्रेष्ठतम प्रेम कविता की संज्ञा दी गई है? तो देखो भाई 25 का सही आंसर होगा वो होगा option B the right answer. तो ये होगा वन वनलता सेन। क्या होगा? वनलता सेन। प्रश्न क्रमांक 26 में दिया गया है, 26 में यहाँ पे लिखा गया आध्यात्मिक शिक्षा से गांधी जी का क्या अभिप्राय है? आध्यात्मिक शिक्षा से गांधी जी का क्या अभिप्राय है? ऑप्शन ए पुस्तक की शिक्षा, बी में यंत्रों की शिक्षा, सी में बुद्धि की शिक्षा और डी में हृदय की शिक्षा। 26 में दिया है तो 26 का सही आंसर क्या होगा? 26 के सही आंसर होगा दोस्तों option D the right answer हृदय की शिक्षा, ठीक है।
प्रश्न क्रमांक सत्ताईस में दिया है कि अविन्नो में 19 दिनों के प्रवास के दौरान लेखक ने कितने गद्य की रचना की? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। देखो भाई चार का सही आंसर क्या होगा? तो चार का जो सही आंसर होगा तो सॉरी चार ऑप्शन दिए गए हैं, <laughs> ट्वेंटी सेवन का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए यानी सत्ताईस, ठीक है। प्रश्न क्रमांक अट्ठाईस में दिया है कि धरती कब तक घूमेगी, किस भाषा से अनुदित कहानी है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? देखो भाई अट्ठाईस का धरती कब तक घूमेगी, आ, इसका जो सही आंसर होगा राजस्थानी, ठीक है। धरती कब तक घूमेगी किस भाषा से अनुदित है? तो राजस्थानी। प्रश्न क्रमांक उनतीस में दिया है कि पंपाती को कौन सा रोग था? टिटनेस, हैजा, कैंसर या मेनिनजाइटिस। तो देखो भाई उनतीस, उनतीस का जो सही आंसर है दोस्तों वो है डी, ठीक है, कन्नड़। क्या है? कन्नड़। प्रश्न क्रमांक उनतीस में दिया गया है आ, कि सॉरी ये तो सॉरी सॉरी ये मैं क्या पढ़ दिया। उनतीस का जो है ऑप्शन डी, देखिए यहाँ पे लिखा है मेनिनजाइटिस, क्या होगा? मेनिनजाइटिस, ये है बीमारी, ठीक है। और तीस में दे रखा है कि वीरेन डंगवाल को किस कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला मिला है, है ना। यहाँ चार ऑप्शन दिए गए। तो देखो भाई तीस का सही आंसर क्या होगा? आ, इसका होगा दुष दुष्चक्र से सृष्टा, क्या होगा? Option B the right answer. Okay, आइए प्रश्न क्रमांक हम चलते हैं इकतीस की ओर। देखो भाई इकतीस में दे रखा है यहाँ पे कि परदेश की विधा पढ़ने का क्या परिणाम हुआ, है ना, परदेश की विद्या पढ़ने का क्या परिणाम हुआ। तो देखो भाई इसका सही आंसर होगा, ये होगा सबकी बुद्धि विदेशी हो गई। सबकी बुद्धि क्या हो गई? विदेशी हो गई। बत्तीस में दिया है कि नगर कहानी किस लेखक द्वारा रचित है? नगर कहानी किस लेखक द्वारा रचित है? ए ईश्वर पेटलीकर, बी सत सातकोरी होता और सी सुजाता और डी श्रीनिवास, है ना। तो देखो भाई बत्तीस का सही आंसर है दोस्तों option C the right answer Sujata. प्रश्न क्रमांक तैंतीस में दे रखा है कि लेखक के अनुसार मनुष्य के नाखून किसके जीवंत प्रतीक है, है ना। लेखक के अनुसार मनुष्य के नाखून किसके जी जीवंत प्रतीक है, है ना। तो मनुष्यता के, सभ्यता के, पार्श्वी वृत्त के या सौंदर्य के। तो देखो भाई इसका जो सही आंसर होगा वो होगा पार्श्वी वृत्त के, ठीक है, option C the right answer. प्रश्न क्रमांक चौंतीस में दिया गया है एक, यहाँ चौंतीस में हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कब हुआ, है ना। हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कब हुआ? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों 1907 ईस्वी में। प्रश्न क्रमांक 35 में दिया है कि रही रही रास किसकी रचना है? रही रास किसकी रचना है? तो गुरु गुरु गोविंद सिंह या गुरु नानक या नानक नानक और या घनानंद, है ना। आ, तो इसका जो होगा सही आंसर थर्टी फाइव का वो होगा ऑप्शन बी, ठीक है, गुरु नानक। छत्तीस में दिया है कि लक्ष्मी के बड़े पुत्र का क्या नाम था? लक्ष्मी के बड़े पुत्र का क्या नाम था? अच्युत या गुणनिधि या लक्ष्मण या शंकर। देखो भाई छत्तीस का सही आंसर होगा, तो छत्तीस का सही आंसर होगा option A, option A the right answer, Guru Gobind Singh. प्रश्न क्रमांक थर्टी सिक्स में दिया गया लक्ष्मी के बड़े पुत्र का क्या नाम था? अच्युत या गुणनिधि या लक्ष्मण या शंकर। तो देखो भाई थर्टी सिक्स का सही आंसर होगा ऑप्शन ए अच्युत, है ना, Achyut is the right answer. प्रश्न क्रमांक सैंतीस में देख सकते हैं, सैंतीस में दिया गया कि एक वृक्ष की हत्या में कवि शहर को किससे बचाने की बात करता है ना, लुटेरों से या देश के दुश्मनों से या नदीरों से या इनमें से कोई नहीं, है ना। तो देखो भाई सैंतीस का सही आंसर होगा option C, option C the right answer, नदी नादिरों से। प्रश्न क्रमांक अड़तीस में दिया गया कि गांधी जी का दक्षिण अफ्रीका प्र, प्रवास, तो इसका सही आंसर होगा अठारह सौ तिरानवे ईस्वी से उन्नीस सौ चौदह ईस्वी तक, है ना। प्रश्न क्रमांक उनचालीस में दिया कि जब पंजाब बिरजू महाराज को संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला तब उनकी उम्र क्या थी, है ना, सत्ताईस वर्ष, छब्बीस वर्ष, पच्चीस या चौबीस वर्ष थी। तो देखो भाई उनचालीस का सही आंसर होगा दोस्तों ए, ठीक है, सत्ताईस वर्ष। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न क्रमांक चालीस में दिया है कि कवि ने माली मलिन किसे कहा है? शंकर पार्वती को, गणेश लक्ष्मी को या कृष्ण राधा को या राम सीता को? तो option C the right answer, Krishna Radha को, है ना। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। फोर्टी वन में दिया गया है कि मंगू के अलावा उसकी माँ की कितनी संतानें थी, है ना। तो इकतालीस का सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा option B the right answer तीन। बयालीस में दिया कि अज्ञेय का जन्म कब हुआ, अज्ञेय का जन्म कब हुआ ये पूछा जा रहा है, है ना। तो देखो भाई बयालीस का सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा option B the right answer उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी। प्रश्न क्रमांक तैंतालीस में दिया कि दिनकर की किस कृति के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है, है ना। दिनकर की किस कृति के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? तो देखो भाई तैंतालीस का जो सही आंसर होगा दोस्तों ना वो होगा option C the right answer उन्नीस सौ बारह ईस्वी, सॉरी <laughs> संस्कृति के चार अध्याय, क्या होगा? संस्कृति के चार अध्याय।
चौवालीस में दिया है कि नौबत खाने में इबादत साहित्य की कौन सी विधा है? तो फोर्टी फोर का सही आंसर होगा दोस्तों व्यक्ति चित्र। क्या होगा? व्यक्ति चित्र। प्रश्न क्रमांक पैंतालीस में दिया गया है, पंडित बिरजू महाराज लखनऊ घराने की किस पीढ़ी के कलाकार हैं, है ना? तो पैंतालीस का सही आंसर होगा दोस्तों होगा option B the right answer, ठीक है, सातवीं पीढ़ी, ठीक है। प्रश्न क्रमांक छियालीस में दिया गया सीता के बेटे ने सीता को कितने रुपए महा माहवारी खर्च देने का निर्णय लिया, है ना? माहवारी खर्च करने का निर्णय लिया, पचहत्तर रुपये, है ना, या पचास रुपये या सौ रुपये या साठ रुपये, ये तो आप सबको पता ही होगा सब। Option A the right answer, पचास रुपये, है ना। सैंतालीस में देख सकते हैं कि उत्तर भारत से नागरी लिपि के लेख कब से मिलने लगे लगते हैं, है ना? आठवीं दस सदी या छठवीं सदी या नौवीं सदी या चौथी सदी। तो सैंतालीस का सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए, है ना, आठवीं सदी। अड़तालीस में देखिए बहादुर को कितने रुपए की चोरी का इल्ज़ाम लगाया था? दस रुपये, ग्यारह रुपये, बारह रुपये, तेरह रुपये। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ग्यारह रुपये, ठीक है, option B the right answer. उनचास में दिया कि भारत माता कविता में भात का कैसा चित्र प्रस्तुत किया गया है? भात यहाँ लिखा गया है, यहाँ लिखा जाना चाहिए भारत का कैसा प्रस्तुत चित्र किया गया, आदर्श या काल्पनिक या यथार्थ, है ना। तो देखो भाई उनचास का सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा option C the right answer, यथातथ्य, ठीक है। प्रश्न क्रमांक पचास में दिया है कि जातीय अस्मिता की दृष्टि से इतिहास का प्रभाव कैसा है? यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, बताओ क्या होगा। तो इसका सही आंसर होगा विच्छिन्न और अविच्छिन्न दोनों, ठीक है। तो इसी प्रकार हम मिलेंगे अगली वीडियो में, और मैं आपको बता दूं कि इसका पीडीएफ चाहते हैं तो हमारा Telegram channel Pankaj study centre को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। जा करके टेलीग्राम पे सर्च कीजिए Pankaj Study Centre.